नमस्कार, स्वागत करता हूं आपका मेरे YouTube चैनल बी हेल्दी में। दोस्तों लीजिए एक बार फिर नए विषय नए वीडियो के साथ हाजिर है आपका दोस्त and host doctor Santosh Kumar. दोस्तों आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप मेरे वीडियो को बहुत ही ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि मेरे सारे अनुभव रूपी वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बोरोलीन एंटीसेप्टिक आयुर्वेदिक क्रीम के बारे में बताने जा रहा हूं। इसके क्या यूजेस हैं और ये सर्दियों के मौसम में ये कैसे हमारे स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। दोस्तों बोरोलीन क्रीम आज मार्केट का सुपर ब्रांड है, जिन जिसका उपयोग विशेषतः सर्दियों में लगभग हर घर में होता है। इन दिनों इस क्रीम का इस्तेमाल खासकर स्किन को मॉइस्चराइज करने में किया जाता है, क्योंकि सर्दियों में हमारी त्वचा खुश्क, रूखी, सूखी हो जाती है। आइए सबसे पहले मैं बोरोलीन के बारे में कुछ विशेष बातें बता दूं। तो दोस्तों बोरोलीन एक बहुत ही पुरानी सुपर ब्रांड क्रीम है, जिसका इस्तेमाल वर्षों से भारत के हर घर में होता आ रहा है। बोरोलीन में कुछ ऐसे विशेष तत्व हैं जैसे बोरिक एसिड, जो एक antibiotic and anti fungal agent है, जो त्वचा के इन्फ्लामेशन को ख़त्म करता है। दूसरी जो इसमें विशेष तत्व है वह है जिंक ऑक्साइड, जो हमारी त्वचा के अंदर समाकर त्वचा को मुलायम बनाती है, उसका पोषण करती है। तीसरी और आखिरी जो तत्व है वह है लेनोलिन, जो एक एस्ट्री एजेंट होता है, जिसका काम एक्टिव एजेंट को हमारे त्वचा के अवशोषण में अवशोषण कराना होता है। दोस्तों अब आते हैं बोरोलीन के इस्तेमाल पर। दोस्तों जैसे ही सर्दियां शुरू होती हैं, सर्दियों का इफ़ेक्ट हमारे शरीर पे होने लग जाते हैं। हमारी त्वचा रूखी सूखी होने लग जाती है, उसमें दरार पड़ने लग जाते हैं, फटने लग जाते हैं। सबसे ज़्यादा समस्या होठों की होती है कि सर्दियों के मौसम में होठ फटने लग जाते हैं, कभी-कभी इतने ज़्यादा फट जाते हैं जिससे हमें तकलीफ़ भी होने लग जाती है। इसके अलावे एड़ियों में दरार पड़ जाना, उसका फट जाना और भी बहुत सारी परेशानियां होने लग जाती हैं।
इन सारी समस्याओं में बोरोलीन बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित होता है। दो चार दिन के उपयोग से ही हमें काफ़ी लाभ मिलने लग जाता है। इसके अलावा बोरोलीन का इस्तेमाल नाखूनों को सॉफ्ट बनाने में भी किया जाता है। सर्दियों के मौसम में जो हमारे नाखून होते हैं, उनके जो साइड में किनारे के जो स्किन होती है वो रूखी होकर फट जाती है। कभी-कभी तो इसमें तकलीफ़ भी होने लग जाती है। अगर हम बोरोलीन क्रीम को अपने नाखूनों पर लगाते हैं तो हमारे नाखून मुलायम बने रहते हैं और चमकने भी लग जाते हैं। इसके अलावा आप बोरोलीन को नारियल तेल में मिलाकर बॉडी लोशन की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। महंगे बॉडी लोशन इस्तेमाल करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, बोरोलीन का इस्तेमाल makeup रिमूवर के रूप में भी किया जाता है। कभी-कभी हमारे <clears throat> चेहरे के ऊपर जो makeup लगा रहता है वो इतना सूख जाता है, इतना हैवी हो जाता है जो कपड़े या पानी से नहीं हट पाता है, तो उसमें हम लोग बोरोलीन के क्रीम का इस्तेमाल करके उसको आसानी से हम लोग हटा सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावे बोरोलीन का इस्तेमाल चेहरे के दाग धब्बों, झाइयों, पिंपल्स के जो स्पॉट पर जाते हैं उसमें भी हम कर सकते हैं। बोरोलीन क्रीम को विटामिन ई की कैप्सूल में जो जेल होता है, आप उसको एक साथ मिक्स करके अपने चेहरे पे रोज़ रात को करीब दो से तीन हफ्ते तक लगातार इस प्रयोग को करते हैं तो आपको महसूस होगा कि आपके चेहरे पे जो दाग धब्बे, झाइयाँ, पिंपल्स के दाग थे वो काफ़ी हद तक समाप्त हो चुके हैं। तो दोस्तों, इस तरह अगर आप इस बोरोलीन क्रीम का इस्तेमाल कुछ नए प्रयोगों के साथ करते हैं तो आप महसूस करेंगे कि आपकी जो त्वचा है, आपके जो चेहरे पे जो रौनक है, जो निखार है, फिर से वापस आ जाएगी। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों, रिश्तेदारों को ज़रूर शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद।